Hello everyone, welcome to Angel studio. I hope सब अच्छे होंगे। हमने मटर pulav बनाया है आज और सर्दियों में बहुत अच्छा लगता है matter pulav. ये हमने ऑयल डाल लिया है अपने कुकर में, चॉप अनियंस डाल लिए हैं, ग्रीन चिली ली है और गरम मसाले। गरम मसाले हमने इलायची लिया है, लौंग ली है, काली मिर्च ली है, ज़ीरा डाला है थोड़ा सा, दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा हमने कर्ड डाला है, दही डाला है। लगभग लगभग टू स्पून थ्री स्पून दही डाला है, ठीक है। अब उसको हमने अच्छे से चला लेना है। ये देखिए अच्छे से इसको आप चला लीजिए। और हमने बड़ी इलायची भी डाली है इसमें। अब हम इसमें सारे मसाले डालेंगे। गरम मसाले डाले हैं हमने, पाउडर और धनिया पाउडर डाला है। इसे लाल मिर्च नहीं पड़ती है इसमें। धनिया पाउडर और गरम मसाले का पाउडर पड़ता है। एक एक चम्मच हमने दोनों डाल लिया है। अब ये देखिए, अब हम अपने हरे वाले मटर इसमें डाल लेंगे। हमने इसको पहले ही से धो के रख लिया था। अब ये हम, ये हमने हरे मटर जो है फ्रेश यूज़ करे हैं, हमने पैकेटेड नहीं यूज़ करे, फ्रेश यूज़ करे हैं। ये देखिए, इसको हम चला लेंगे अच्छे से और अच्छे से चला लेंगे। फिर उसके बाद इसमें हम राइस डालेंगे। हमने टू बाउल्स ऑफ राइस लिए थे, पहले से धुल के उसे सोक कर दिया था वाटर में, थोड़ी देर पानी में रख दिया था उसको, ताकि से जब वो बनता है तो खिला खिला बनता है। ये देखिए, हमने कुकर में सारे राइस डाल लिए हैं और बहुत आसान होता है इसको बनाना, ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है। आराम से अपने घर में बनाइए, कोई भी बना सकता है। ऐसा नहीं है कि इसे बहुत तामझाम की ज़रूरत है, इजीली बन जाता है और not time taking, time taking बिल्कुल नहीं होता है ये। देखिए, अब हम इसको चला लेंगे अच्छे से। अच्छे से चलाने के बाद इसमें हम वाटर ऐड करेंगे। और वाटर जो है, अब ये देखिए हम दिखाएंगे इसको कैसे नापना है कि कितना वाटर रखना है। ये अब इसमें हम फिंगर से दो उंगल तक का नाप ले लेंगे। इतना पानी राइस से ऊपर में होना चाहिए, ठीक है। और फिर इसमें हम सॉल्ट ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अनुसार, वो स्वाद अनुसार। अब जब सब प्रिपेयर हो गया है, इसको अच्छे से हम चला लेंगे और इसको बंद कर देंगे। इसमें एक सीटी ले लेंगे, सिम पे थोड़ी देर रख के बंद कर देंगे। वैसे एक सीटी में भी हो जाता है।
और अब ये हमारा मटर pulav तैयार हो चुका है। अब इसको हम खोलेंगे। ये देखिए कितना खिला खिला बना है। एक एक राइस अलग अलग बने हैं। देखिए, ये बहुत अच्छा बना है, बहुत टेस्टी बना है। इसको आप किसी भी ग्रेवी के साथ खाएँ, कर्ड से खाएँ, रायता बना लीजिए, उससे खा लीजिए, हर किसी के साथ अच्छा लगता है। हमने तो चिकन ग्रेवी के साथ खाया था, बहुत अच्छा लगा हमें। आप इसको रायते के साथ भी खा सकते हैं। I hope आपको हमारी डिश अच्छी लगी होगी। अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ख़ुद घर में बनाएं, एंजॉय करें। सर्दी के वक्त बहुत अच्छे लगते हैं matar pulao. लाइक प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you so much.